नमस्कार दोस्तों, जो लास्ट वीडियो है उसमें हमने एक्सपोनेंशियल फ़ंक्शन को स्टडी किया था डिटेल में। अब हम लॉग फ़ंक्शन को डिटेल में स्टडी करेंगे, ठीक है? एक्सपोनेंशियल फ़ंक्शन और लॉग फ़ंक्शन जो होते हैं वो एक तरह के, एक दूसरे के इन्वर्स हैं। मतलब लॉग से आप एक्सपोनेंशियल पा सकते हो और एक्सपोनेंशियल से आप लॉग पा सकते हो, ठीक है? आपस में एक दूसरे को ये देते हैं। कैसे? वो हम देख लेते हैं। ओके, तो सबसे पहले Logarithmic Function को रिप्रेजेंट करने का तरीका क्या होता है? फ़ंक्शन को तो हम सिंपली एफ ऑफ़ एक्स से ही रिप्रेजेंट कर रहे हैं अब तक, ठीक है? तो f of x equals to log x, log को रिप्रेजेंट करने का तरीका होता है एल ओ जी, ओके? उसके साथ हमने वेरिएबल लगा दिया एक्स। अब लॉग का कुछ बेस होता है जो कि हम लेंगे ए, ठीक है? पहले जो हमारा एक्सपोनेंशियल फ़ंक्शन था वो ए की पावर एक्स था, तो वो जो ए है वही यहाँ पर बेस है। नॉर्मली क्या होता है, आप और क्वेश्चंस करेंगे, स्टडी करेंगे ना, तो ये बेस आपको ई मिलेगा। हमने क्या है, एक्सपोनेंशियल फ़ंक्शन को डिटेल में स्टडी किया था, तो उसमें ए की पावर एक्स लिया था और फिर उससे इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग एक्सपोनेंशियल फ़ंक्शन लिए थे, जो ई की पावर एक्स और ई की पावर माइनस एक्स लिए थे ना, तो वही ई यहाँ पर आता है। जनरली जनरली लॉग फ़ंक्शन को लिखा जाता है logx और बेस होता है ई, ओके? और उसी तरह से जनरली एक्सपोनेंशियल को भी क्या लिखा जाता है, ई की पावर एक्स, ई की पावर माइनस एक्स। मतलब एक्सपोनेंशियल का जो ई होता है ना, वही बेस है यहाँ पर, ओके? हम यहाँ पर जनरलाइज्ड इसको स्टडी कर रहे हैं, तो हम बेस जो है वो ए ले रहे हैं, क्योंकि हम दो केसेस में स्टडी करेंगे। कौन से वो दो केस होंगे कि पहली बात तो कंडीशन क्या है यहाँ पर फ़ंक्शन के साथ में, वेयर ए जो है वो ज़ीरो से बड़ा है और ए जो है वो वन के इक्वल नहीं है। अब आप बोलेंगे कि ये वन के इक्वल क्यों नहीं है और ये ज़ीरो से बड़ा क्यों है? पहली बात तो आप देखिए, जो लॉग है इसमें बेस नेगेटिव में होगा, तो लॉग की ना टेबल होती है, वैल्यूज होती है उसमें, तो बेस जो है वो नेगेटिव में नहीं होता है, ओके? और लॉग वन क्यों नहीं होता है, तो उसका भी रीज़न है। ये जो आपका एक्स है ना, यहाँ पर ये भी ग्रेटर देन ज़ीरो है। आप सोचिए, वैसे तो टेबल से टेबल जो है वो प्रूव्ड है, ओके? तो x की वैल्यू जो है माइनस में होगी तो लॉग माइनस, अब लॉग में माइनस की टर्म्स जो है वो डिफाइंड ही नहीं है। मतलब जैसे इन्फिनिटी है ना, कुछ वैल्यूज जो इन्फिनिटी आ जाती है, मतलब non defined, infinity upon infinity, zero upon zero, ये ऐसी टर्म्स है जो डिफाइन ही नहीं है मैथ्स में, ओके? अब हम पहले ये देख लेते हैं कि इससे एक्सपोनेंशियल फ़ंक्शन कैसे बनता है। जैसे आप देखिए, ये तो आपका मेन फ़ंक्शन की डेफिनेशन हमने यहाँ पर बात की है, ओके? ये पूरी डेफिनेशन है लॉग फ़ंक्शन की। अब इससे एक्सपोनेंशियल फ़ंक्शन हम कैसे गेन कर सकते हैं कि जो log x base a है, तो एफ ऑफ़ एक्स को हम जनरली y भी लिखते हैं ना, क्योंकि y axis पर डिनोट कर रहे हैं।
ओके तो इससे अब ये जो साइन है, इसका मीनिंग क्या है कि हम जो यहाँ लिख, इससे हम जो यहाँ लिखने वाले हैं, वो हमें इससे मिला है, इस एरो का मीनिंग ये है, और यहाँ पर जो लिखेंगे उससे हमें ये मिल सकता है, इस एरो का मीनिंग ये है। ओके तो दोनों चीज़ें एक दूसरे से पाई जा सकती हैं। तो क्या आएगा यहाँ से ये x लिख दिया हमने। ओके अब ये लॉग इसके पास जाएगा ना तो ये e बनेगा अगर बेस e होगा। अब because यहाँ पर a है तो ये a बनेगा। ओके और ये y जो है, ये पावर में चला जाएगा। ओके सिंपल और हम यहाँ पर हमारी जो लॉग फ़ंक्शन के डोमेन और रेंज की बात करें तो जो डोमेन है ना, वही बात है कि डोमेन ए ग्रेटर देन ज़ीरो है, x greater than zero मतलब नॉन नेगेटिव रियल नंबर्स होंगे। तो डोमेन जो है वो तो आपका डोमेन वो होगा ज़ीरो और इन्फिनिटी के बीच में, ठीक है? ज़ीरो से इन्फिनिटी के बीच में होगा, ओके? और ज़ीरो भी इसमें इंक्लूड नहीं है, स्मॉल ब्रैकेट का मीनिंग ये है। और जो रेंज होगी ना तो रेंज तो आर ही होगा, जो रियल सेट का नंबर होगा, ओके? रियल नंबर का सेट होगा, सॉरी। तो अब हम हमारे फ़ंक्शन पर वापस आते हैं, जिस तरह से हमें ग्राफ ड्रॉ करने हैं उसकी बात कर लेते हैं। तो क्योंकि a greater than zero है और a one के इक्वल नहीं है, तो आप देखिए क्या केसेस बन सकते हैं। या तो a की वैल्यू ज़ीरो से वन के बीच में होगी, या फिर a की वैल्यू ग्रेटर देन वन होगी। समझ रहे हैं ना, a की वैल्यू ग्रेटर देन ज़ीरो है मतलब, और a की वैल्यू वन के इक्वल भी नहीं है, तो केस, दो केसेस बनेंगे। तो उसमें जो पहला केस होगा वो क्या होगा, जो एक्सपोनेंशियल के केस में आया था कि जो a है वो ग्रेटर देन वन है, हम वन से आगे वाली वैल्यूज के लिए चलते हैं पहले, ओके। और ज़ीरो से वन के बीच वाली वैल्यूज होगी वो हमारा सेकंड केस होगा। तो पहले हम फर्स्ट केस डिस्कस कर लेते हैं, और इसमें भी उसी तरह से x की वैल्यूज को लेकर तीन कंडीशंस बनेंगी, तो उससे हमारा ग्राफ डिस्कस हो जाएगा कि कौन से तीन पॉइंट्स पर, मतलब नेगेटिव साइड पर, पॉजिटिव साइड पर, या फिर किन वैल्यूज पर हमें तीन वैल्यूज निकालनी है, उससे हमारा ग्राफ ड्रॉ हो जाएगा। अब आप देखिए हमारा जो फ़ंक्शन है y equals to log x, तो उस पर हम पहली एक वैल्यू तो देखते हैं हम वन पर, ठीक है। वन पर क्यों देख रहे हैं, लॉग वन है ना वो हमेशा ज़ीरो होता है। अब देखिए x की वैल्यू ग्रेटर देन ज़ीरो है, तो ज़ीरो के बाद में ग्रेटर देन ज़ीरो, तो ज़ीरो के बाद में वन ही आता है। तो सबसे पहले हमने इस पर देखी थी, और लॉग वन जो होता है ना वो ज़ीरो होता है, ओके। और वन के अलावा कौन सी वैल्यू पर देख सकते हैं, वन से पीछे चले तो x की वैल्यू ले लेते हैं ज़ीरो से वन के बीच में, ओके।
ज़ीरो से वन के जो बीच की वैल्यूज़ होंगी वो भी ग्रेटर देन ज़ीरो तो है ही, और नेक्स्ट वैल्यू ले लेते हैं जो कि एक वन से भी ग्रेटर है। ओके, <clears throat> तो कैसे हम बात कर रहे हैं, जैसे ये ग्राफ होगा हमारा, okay, this is x and negative x को हम डैश में रिप्रेजेंट कर रहे हैं और ये वाई डैश हो गया। अब आप देखिए, ये तो हमारा आ, मूल बिंदु हो गया जो ज़ीरो ज़ीरो कोऑर्डिनेट्स होते हैं। यहाँ पर समवेयर वन हो गया, तो अब आप वन से वन पर वैल्यू हमें पता पड़ गई ज़ीरो है, तो ग्राफ यहाँ पर तो टच करेगा। ओके, और वन से आगे की वैल्यू मालूम पड़ जाए और ज़ीरो से वन के बीच की वैल्यू मालूम पड़ जाए, क्यों? क्योंकि x की वैल्यू ग्रेटर देन ज़ीरो है, नेगेटिव साइड पर हम जा ही नहीं रहे हैं। ओके, और x की वैल्यू ज़ीरो से वन के बीच में है, तब जो हमारा लॉग होता है ना वो आता है less than zero. Okay, one पर ज़ीरो है, ज़ीरो से वन के बीच में कंपेयर करें ज़ीरो से तो लेस देन ज़ीरो, और वन से ग्रेटर है जब x तो मतलब टू रखी, थ्री रखी, फोर रखी, तो वो वैल्यू जो है वो ग्रेटर देन ज़ीरो आएगी। ओके, ये जो लॉग की वैल्यूज़ होती हैं ये मैथमेटिक मैथमेटिकली टेबल बनाई हुई है, बाकायदा वहाँ से पता पड़ती है। ये एक मोटा आइडिया है जो आपको याद रहेगा ऑब्वियसली, इसमें कोई भी हेडेक वाली बात नहीं है। तो ग्राफ हमारा किस तरह से ड्रॉ होगा? ग्राफ हमारा ड्रॉ होगा, यहाँ से देखने वाली बात हमें क्या मिल रही है कि ज़ीरो से वन के बीच में मिनिमम वैल्यू ज़ीरो से वन है, तब वैल्यू लेस देन ज़ीरो है, वन पर ज़ीरो आई और then one से बड़ी वैल्यूज़ के लिए ग्रेटर देन ज़ीरो, मतलब जैसे जैसे एक्स की वैल्यूज़ बढ़ रही हैं वैसे वैसे फंक्शन की वैल्यू जो लॉग की वैल्यू है वो भी बढ़ती जा रही है। कहने का मीनिंग क्या है, लेस देन इस ज़ीरो से वन के केस में तो लेस देन ज़ीरो मतलब नीचे की साइड आएगा, ठीक है। ओके, फिर ग्रेटर देन वन पे गए तो ग्रेटर देन ज़ीरो, तो ग्राफ कुछ इस तरह से बनेगा। ओके, ये स्ट्रेट लाइन ही है, मतलब ये लाइन स्मूथ रहेगी। ये पॉइंट क्या है, वन ज़ीरो, मतलब एक्स कोऑर्डिनेट जो है वो तो वन है और वाई कोऑर्डिनेट ऑब्वियसली ज़ीरो ही है, तभी तो इस पर टच कर रहा है ना। तो ये किसका ग्राफ है, ये है f of x equals to log x base a where a is greater than one, उस केस में ये ग्राफ है। अब हम सेकंड केस डिस्कस कर लेते हैं। अब सेकंड केस हमारा क्या होगा, एक केस हमने डिस्कस कर लिया, सेकंड केस हमारा होगा जब ए की वैल्यू जो है वो ज़ीरो से वन के बीच में हो। ओके, ए की वैल्यू ज़ीरो से वन के बीच में है। तो वही चीज़ करेंगे जैसे हमने तीन पॉइंट्स पर डिस्कस किया था, उसी तरह से इस केस में भी हम देखने वाले हैं। ओके, अब आप देखिए वही वन पर तो हमें वैल्यू पता है ही, वन पर क्या होती है, लॉग वन होता है ज़ीरो। अब यहाँ पर देखिए ज़ीरो से कम वाली वैल्यूज़ के लिए, मतलब ज़ीरो से वन के बीच की वैल्यू के लिए, क्योंकि x हमेशा है तो ग्रेटर देन ज़ीरो ही, तो ज़ीरो से वन वाली बीच की वैल्यूज़ के लिए जो ये होगा, अब पोजीशन उल्टी हो जाएगी, ग्रेटर देन ज़ीरो होगा। जहाँ a ग्रेटर देन वन के केस में क्या हो रहा था, लेस देन ज़ीरो था ना, कि कम है तो कम पर लेस देन आई थी वैल्यू, बट यहाँ पर उल्टी हो जाएगी, आपको इतना ही याद रखना है। ओके, और इस ग्रेटर देन वन वाले केस में क्या होगा, इसमें उल्टा हो जाएगा, यहाँ पर वैल्यूज जो है वो ज़ीरो से लेस देन होंगी। अब ये वैल्यूज जो है वो टेबल से आती है, जो स्टैंडर्ड टेबल होती है लॉग की, बट ये बहुत ही ईजी वे है याद रखने का, समझने का, कि जो ग्रेटर देन वन वाला केस है ना, मतलब तो वहाँ पर वो इंक्रीजिंग ऑर्डर में है वैल्यू। एक तरह से आप समझ सकते हैं जो एक्सपोनेंशियल एक्स का हमारा केस होता है ना, उसमें इंक्रीजिंग ग्राफ था, और जो डिक्रीजिंग ग्राफ था एक्सपोनेंशियल माइनस एक्स का, उसमें उल्टी हो गई थी वैल्यूज। वही यहाँ पर भी हो रहा है। ज़ीरो से ए वन के बीच का जो वैल्यू ले रहा था ए, तब वो ग्राफ एक्सपोनेंशियल माइनस एक्स का बना था, हमने लास्ट में ये देखा था लास्ट वीडियो में। ओके, जो एक्सपोनेंशियल का वीडियो है वो देखिएगा तो आपको समझ में आएगा कि जो फर्स्ट केस है a is greater than one का, a is greater than one का, वहाँ पर ग्राफ इंक्रीजिंग ऑर्डर में है और वो इंक्रीजिंग फंक्शन है, और जो ए ज़ीरो से वन के बीच की वैल्यूज़ है उसके लिए ग्राफ डिक्रीजिंग होता है। अब यहाँ पर ग्राफ बनाएंगे हम तो वो डिक्रीजिंग ऑर्डर में आएगा। Let's see यहाँ पर ग्राफ कैसे बनेगा। जैसे वन मान लीजिए यहाँ पर है, ओके, ये पॉइंट क्या है वन ज़ीरो, मतलब एक्स कोऑर्डिनेट यहाँ पर वन है और वाई की वैल्यू ज़ीरो है। तो आप देखिए वन पर तो ये टच करेगा क्योंकि एक्स की वैल्यू वन है तब वाई की वैल्यू ज़ीरो है, बट ज़ीरो से वन के केस में क्या है, ग्रेटर देन ज़ीरो है वैल्यूज, मतलब पॉजिटिव साइड में रहेगी। वाई की वैल्यू जो है ग्रेटर देन ज़ीरो आ रही है, मतलब पॉजिटिव एक्सिस वाली वैल्यूज लेगी। तो ग्राफ किस तरह से आएगा, ग्राफ आएगा अपर साइड में, बट ग्रेटर देन वन के केस में मतलब आगे की वैल्यूज के लिए y की वैल्यू लेस देन ज़ीरो थी, मतलब नेगेटिव एक्सिस की साइड आएगा। तो कंटिन्यूसली जो वैल्यू है यहाँ पर डिक्रीज हो रही है ना, ज़ीरो से वन के केस में लेस देन ज़ीरो, फिर zero and then sorry zero से वन के बीच में ज़ीरो से बड़ी है, फिर ज़ीरो और फिर ज़ीरो से कम हो गई, मीन्स ग्राफ डिक्रीजिंग है। तो कैसे आएगा, यहाँ पर पॉजिटिव साइड थी, फिर अब नेगेटिव साइड चला जाएगा। ओके, ग्राफ स्मूथ ही बनेगा इस तरह से।
ओके, मेरी ड्राइंग थोड़ी ख़राब है, सॉरी फॉर that. ये पॉइंट वन ज़ीरो ये, ये लाइन से कट गया है, सो don't mind. तो ये किसका ग्राफ आया हमारे पास में, y equals to log x base a when x की वैल्यू जो है, सॉरी uh, a की वैल्यू जो है, कौन सा केस है ये, a की वैल्यू जो है वो ज़ीरो से वन के बीच में है, ये तब का ग्राफ है। ओके, अब देखिए जैसे मैंने आपको अभी बताया, जो लॉग है और एक्सपोनेंशियल है वो एक दूसरे के इनवर्स है। तो ये जो ग्राफ है ये डिक्रीजिंग ग्राफ है ना, तो एक्सपोनेंशियल माइनस एक्स का ग्राफ भी डिक्रीजिंग ही था। आप लास्ट वीडियो में देखिएगा, कंपेयर कर सकते हैं, ठीक है। और सिचुएशंस भी ऐसी हो रही हैं, यहाँ पर जैसे जैसे एक्स की वैल्यू बढ़ती जा रही है वैसे वैसे वाई की वैल्यू जो है वो डिक्रीज होती जा रही है। और एक्सपोनेंशियल माइनस एक्स के केस में भी यही था, जो ए की वैल्यू ज़ीरो से वन के बीच में है ना, जब हमने लास्ट में डिस्कस किया, और जब ए की वैल्यू ग्रेटर देन वन है, जो फर्स्ट केस आया है हमारा लॉग में, ये फर्स्ट केस आया है, यहाँ पर क्या है, जैसे जैसे एक्स की वैल्यू बढ़ रही है वैसे वैसे वाई की वैल्यू भी बढ़ रही है। ओके, तो वो एक्सपोनेंशियल एक्स का ग्राफ जब इंक्रीजिंग वे में था, तो आप देख सकते हैं कि दोनों एक दूसरे को uh, पूरा कर रहे हैं, मतलब पूरा कर रहे हैं नहीं, मतलब एक दूसरे के अपोजिट नहीं है, दोनों सेम है, ठीक है, एक से दूसरे को पाया जा सकता है। जो फर्स्ट केस है वो एक्सपोनेंशियल एक्स जैसा बन रहा है और जो सेकंड केस है वो एक्सपोनेंशियल माइनस एक्स जैसा बन रहा है, और ग्राफ्स भी उसी वे में है। बस ध्यान रखना है कि ये इसी जो फर्स्ट और फोर्थ क्वाड्रेंट है उसी में ही रहने वाले हैं जो लॉग के ग्राफ हैं। और जो आपके एक्सपोनेंशियल के ग्राफ्स थे वो फर्स्ट और सेकंड क्वाड्रेंट में सिर्फ ऊपर ऊपर थे दोनों में। ओके, अब हम प्रॉपर्टीज़ देख लेते हैं, जो लॉग फंक्शन है उसकी कुछ एक प्रॉपर्टीज़ जो है हम डिस्कस कर लेते हैं यहाँ पर। तो पहले ये दो प्रॉपर्टीज़ देखिए, तो लॉग वन और बेस वही ले रहे हैं हम जो ए था, और ए क्या है, ग्रेटर देन ज़ीरो और नॉट इक्वल्स टू वन, मतलब पॉजिटिव साइड में ले रहे हैं। ओके, लॉग वन क्या बोला था हमने, जैसा देखा हमने ऊपर ग्राफ्स बनाए तब, कि लॉग वन जो है वो ज़ीरो होगा। ओके, अब आपको यहाँ पर समझ में आएगा कि हम ए की वैल्यू वन क्यों नहीं ले रहे हैं। अब आप देखिए यहाँ पर लॉग, पहले तो इस प्रॉपर्टी को देखिए, जब बेस सेम है और ये वेरिएबल सेम है ना, तो वैल्यू वन होती है लॉग की। अब आप इस केस में समझिए, अगर यहाँ पर ये कंडीशन नहीं होती, ए की वैल्यू वन के इक्वल नहीं है, अगर ए की वैल्यू वन हो जाए तो लॉग वन वन, तो बेस और वेरिएबल दोनों सेम हो गए और ये वैल्यू वन होती। That's why we are saying from the starting कि ए की वैल्यू जो है वन के इक्वल नहीं है। ओके, अब आप यहाँ पर समझिए, लॉग एक्स वाई मल्टीप्लाई में है ये दोनों और ये बेस ए है, तो जब मल्टीप्लाई में होते हैं ना तो ये किस तरह से टूटती हैं वैल्यूज, ये प्लस में कन्वर्ट होंगी। कैसे, लॉग बेस तो ए ही रहेगा और इसके साथ आएगा mod x plus log y, ये मॉड में मतलब बीच में प्लस, ठीक है, दोनों अपना अपना लॉग लेकर के अलग हो गए और बीच में प्लस आ गया, जबकि अंदर थे जब मल्टीप्लिकेशन में था। कंडीशंस क्या होंगी यहाँ पर, ए की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो वही, और ए की value not equals to one, और एक्स वाई जो है वो ग्रेटर देन जीरो है। सिंपल, क्योंकि हमने क्या बात की थी, यहाँ पर जो वेरिएबल होगा ना वो नेगेटिव में नहीं होगा। देखिए मल्टीप्लाई हमने डिस्कस कर लिया एक्स वाई, यहाँ पर एक्स अपॉन वाई है, तो ये किस तरह से ओपन होगा, यहाँ पर जब मल्टीप्लाई था तो ओपन हुआ तो बीच में प्लस आया, यहाँ पर जब आप ये अपना अपना एक्स और वाई लेकर के अलग होंगे तो बीच में माइनस आएगा, मतलब मल्टीप्लाई प्लस में जाएगा, डिवाइड माइनस में जाएगा। Log x base a minus log y base a, okay, और कंडीशन सेम यही रहेंगी, और x अपॉन वाई जो है वो ग्रेटर देन जीरो होगा। जैसे x y greater than zero था ना, ये जो वेरिएबल है ना यहाँ पे ये ग्रेटर देन जीरो होता है, लॉग के केस में नेगेटिव वैल्यू नहीं लेते हैं एज वेरिएबल। ओके, तो यहाँ पर हम लिख देंगे where a greater than zero, a not equals to one and x upon y greater than zero. Simple. अब आप देखिए log x की पावर n है और बेस a है, पावर वाला जब होगा तो क्या होगा, वो पावर खुद आगे आ जाएगी। कैसे, n log x और बेस a, क्या हुआ, ये जो पावर थी ना ये आगे आ गई मल्टीप्लाई में, ठीक है, कूद करके आगे आ गई। कंडीशन क्या होंगी यहाँ पर, वही वेयर a की value greater than zero, a not equals to one and ये जो x की पावर n है इसके लिए हम क्या लिखेंगे, ग्रेटर देन जीरो। क्या बोला मैंने, जितनी भी यहाँ पर वैल्यू होंगी ना लॉग का जो वेरिएबल होगा वो ग्रेटर देन जीरो होगा, नेगेटिव में नहीं होगा, वो लॉग डिफाइन नहीं होता है। अब क्या हो अगर x की पावर के साथ में a की भी पावर आ जाए, जो बेस है ना आपका, तो क्या होगा, नॉर्मली x की पावर जो थी वो कूद करके आगे आ गई थी, इसमें क्या होगा, यहाँ पर भी x की पावर जो है वो कूद कर आगे आ जाएगी, ठीक है, log x। अब बेस देखिए आप a की पावर n है ना, तो सिंपल बेस लिख दीजिए a, but ये जो पावर है ना ये इस पहले वाली पावर के नीचे आ जाएगी। ओके, और कंडीशंस क्या होंगी यहाँ पर, वेयर a की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो, a की value not equals to one and x की value greater than zero. Okay, अब आप बोलेंगे यहाँ पर x की power x greater than zero क्यों लिया। अब आप देखिए यहाँ पर दो पावर्स को डिस्कस कर रहे हैं ना, तो हम सिंपली x हमने ये दे दिया। ये नॉर्मली प्रॉपर्टीज और प्रॉपर्टीज आपको याद रखनी होती है, बट याद रखने से अच्छा अगर हम समझ लें तो वो अच्छे से रिमाइंडर होती है हमारे माइंड में ओके नेक्स्ट प्रॉपर्टी क्या है? X है, इसकी पावर है लॉग में ओके अब कुछ तो होगा वेरिएबल तो y ले लिया और बेस जो है वो a ही होता है लॉग का। तो ये वैल्यू कैसे डिस्कस होती है? मतलब कैसे सेटिस्फाई होती है कि जो यहाँ पर लॉग के साथ वेरिएबल है वो आगे है और इसकी पावर में लॉग है और उसका वेरिएबल कौन है ये? कहने का मतलब क्या है इस वाली प्रॉपर्टी में कि जो लॉग के साथ वेरिएबल है और जिसकी ये पावर है वो इंटरचेंज हो गए हैं। मतलब x और y की पोजीशन चेंज हो गई है। ठीक है? इतना ही ध्यान रखना है। और कंडीशन क्या होगी यहाँ पर? सिंपली कि x greater than zero y greater than zero a greater than zero और a की value not equals to one ये तो हम पहले से लेकर आ रहे हैं। अब एक प्रॉपर्टी ये भी होती है कि log x और बेस a है। ओके तो ये किस तरह से आ, होगा right hand side one upon अगर हम ये करें कि इन दोनों को आपस में इंटरचेंज कर दें तो क्या होगा? वो वन अपॉन में आ जाएगा। लॉग ए हो गया और इसका बेस एक्स हो गया। ठीक है? क्या किया है हमने? जब वन अपॉन किया, जो ये सिंपल हमारे लॉग की डेफिनेशन है ना log x और बेस ए जब इसमें हमें इंटरचेंज करना है इन दोनों को मतलब कि ए को तो मेन बनाना है वेरिएबल और एक्स को बनाना है बेस तो ऐसा जब हम करना है इंटरचेंज करना है तो हमें क्या करना है, उसको वन के अपॉन में ले जाना है। और कंडीशंस यहाँ पर क्या होंगी? कंडीशंस यहाँ पर वही होंगी कि वेयर ए की value greater than zero a की value not equals to one and x की वैल्यू ग्रेटर देन ज़ीरो और x की value not equals to one ठीक है? यहाँ पर x की वैल्यू भी जो है वन के इक्वल नहीं है। क्यों नहीं है x की वैल्यू वन के इक्वल क्योंकि आप यहाँ पर फिर वन रख देंगे तो log one जो है वो तो ज़ीरो होता है। ओके तो यहाँ पर जो दोनों वेरिएबल है ना वो इंटरचेंज हो रहे हैं मतलब कि जो बेस है वो मेन वेरिएबल बन रहा है। तो जो बेस के लिए कंडीशंस हो रही थी ये दोनों a greater than zero not equals to one वही फिर यहाँ पर बेस क्या है x उसके लिए भी अप्लाई होंगी। इसलिए ये जो दोनों कंडीशंस है आपकी बार दोनों में अप्लाई हुई है ए में भी और एक्स में भी। ओके आप यहाँ पर पूछ सकते थे कि भाई x की वैल्यू ग्रेटर देन ज़ीरो ही लिखेंगे हम, एक x not equals to one क्यों लिख रहे हैं? तो उसका मैंने रीज़न बताया आपको कि जैसे a जब बेस था तब दो कंडीशंस थी, a greater than zero, a not equals to one. Okay तो जब ये इंटरचेंज हो रहे हैं तब x इसका बेस बन रहा है, तब दोनों ही कंडीशंस अप्लाई होंगी जो बेस के लिए होती हैं कि not equals to one and greater than zero. Okay और ये हमने पहले बताया कि ये क्यों है कि बेस जो है हमेशा ज़ीरो से तो बड़ा होगा और वन क्यों नहीं होता कि भाई आपने अगर वेरिएबल की वैल्यू वन ले ली तब तो फिर वो सेकंड जो हमारी एप्लीकेशन है उसकी जैसा हाल हो जाएगा।
जो सेकंड वाली थी ना, उसके केस में हमने देखा था ना कि हम क्यों नहीं ले सकते यहाँ पर ए की वैल्यू वन की, ए की वैल्यू भी वन ले लेंगे तो लॉग वन वन मतलब ए और ए जब सेम है, बेस और वेरिएबल सेम है, तब वैल्यू लॉग की वन है। तो जब ए की वैल्यू वन हो गई तो फिर वही होगा, बेस और वेरिएबल सेम हो जाएँगे तो ये ज़ीरो नहीं हो सकता और लॉग वन हमारा नॉर्मली ज़ीरो होता है। जब उसका बेस जो है वो कोई ए ए कोई वेरिएबल है जो कि डिफाइन हो रहा है greater than zero not equals to one okay greater than zero तो होगा ही ऑब्वियसली हम नेगेटिव वैल्यूज नहीं ले रहे हैं लॉग के केस में but not equals to one वाली कंडीशन ध्यान रखनी है, उसके लिए मैंने आपको रीज़न बता दिया है यहाँ पर। I hope it helps और it makes you understand the log function. Please like, share and comment and tell me about the कोई भी अगर प्रॉब्लम आ रही है तो tell me about your problem. Thank you.